लखनऊ में Facebook, Instragram से हुई दोस्ती के बाद युवती ने जब रिश्ता बढ़ाने से इनकार किया तो आरोपी युवक ने युवती के चेहरे पर ब्लेड से ताबड़तोड़ वार कर घायल कर दिया और आनन फानन में युवती को ट्रामा सेंटर में एडमिट कराया गया, जहां उसका इलाज किया जा रहा है और पुलिस आरोपी युवक की तलाश कर रही है। और जानकारी के मुताबिक लखनऊ की जानकीपुरम थाना क्षेत्र में रहने वाली युवती ग्रेजुएशन की छात्रा है और उसकी शुभम से Instragram और Facebook के जरिए दोस्ती हुई और बातचीत भी होती थी और शुभम के इरादे नेक ना जानकर युवती ने दूरी बना ली थी और युवती अन्य दोस्तों से भी बात करती थी, जिस पर शुभम आपत्ति जताता था और युवती ने शुभम के इरादे जानकर उससे दूरी बना ली थी। और घटना के दिन युवती अपने घर से किसी काम से निकली थी कि अचानक आरोपी युवक ने पहुंचकर ताबड़तोड़ ब्लेड से चेहरे पर वार कर दिया और युवक ने यह भी कहा कि तुम मेरी नहीं हो सकती तो किसी की नहीं होने दूंगा, और जिसके बाद वो फरार हो गया और घायल युवती को ट्रामा सेंटर ले जाया गया, जहां उसका इलाज चल रहा है। और वहीं DCP north zone Devesh Pandey के मुताबिक आरोपी युवक का नाम शुभम है और वो युवती के पास में ही रहता है और कुछ समय पहले दोनों में बातचीत होती थी, लेकिन युवती की मना करने के बावजूद भी वो लगातार युवती के संपर्क में रहने की कोशिश कर रहा था। और DCP north zone Devesh Pandey ने आगे कहा कि इस तरीके का इंसिडेंट ब्लेड से वार किया है और परिजनों की तहरीर पर युवक के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है और उसकी तलाश भी की जा रही है और जल्द ही गिरफ्तारी की जाएगी। और वहीं यूपी पुलिस किस तरह निर्दोष लोगों का फर्जी तरीके से एनकाउंटर कर वाहवाही लूटने का प्रयास करती है और इसकी एक और मिसाल देखने को मिली Chitrakut में, जहां यूपी की ठोको पुलिस ने तारीफ बटोरने के चक्कर में 31 मार्च को एक निर्दोष युवक भालचंद्र यादव को पच्चीस हजार का इनामी डकैत बताकर मार डाला था और पुलिस ने उसे आमने सामने की मुठभेड़ में मार गिराने का दावा किया था। और अब स्पेशल कोर्ट ने इस केस में तत्कालीन एसएसपी, एसटीएफ जवानों समेत दो दर्जन से ज़्यादा लोगों के खिलाफ केस दर्ज करने का आदेश दिया है। और पुलिस के हाथों मारे गए भालचंद्र यादव के परिजनों का कहना था कि वो सतना जिले में पेशी के लिए गया था और कोर्ट में पेशी भी हुआ था और जहां रजिस्टर में उसके हस्ताक्षर भी मौजूद है। और वहां से घर लौटते समय Chitrakut पुलिस और एसटीएफ ने उसे रास्ते में पकड़ लिया और बुरी तरह मारने पीटने के बाद उसके जिस्म में कई गोलियां उतार दी थी, जिससे उसकी मौत हो गई थी। और अपनी इस कारगुजारी को छुपाने के लिए Chitrakut पुलिस पोस्टमार्टम कराने के बाद भालचंद्र यादव का शव उसके परिजनों को किसी भी हाल में सौंपने के लिए तैयार नहीं थी और पुलिस उन पर दबाव डाल रही थी कि उसके शव का अंतिम संस्कार पुलिस की उपस्थिति में पोस्टमार्टम हाउस के बगल में ही बने।
अंतिम संस्कार स्थल में करना पड़ेगा। और भालचंद यादव के परिजनों ने सतना जिले के Chitrakut विधानसभा के कांग्रेस विधायक नीलांशु चतुर्वेदी से अपना दुखड़ा रोया था, जिसके बाद विधायक खुद पोस्टमार्टम हाउस पहुँचे थे और काफी बहस हंगामे और विधायक नीलांशु चतुर्वेदी के हस्तक्षेप के बाद Chitrakut पुलिस ने मृतक के परिजनों को शव सौंप दिया था। और जब अंतिम संस्कार के पहले परिजनों ने उसकी लाश मुआयना किया तो पाया कि उसे बुरी तरह मारा पीटा गया था और उसके हाथ की हड्डियां तक टूटी हुई थी और प्राइवेट पार्ट भी जख्मी थे। और मृतक के पिता ने Chitrakut पुलिस द्वारा फर्जी मुठभेड़ में अपने बेटे को मार गिराए जाने के खिलाफ तमाम फॉर्मों सहित न्यायालय में गए थे और छह महीनों की भागदौड़ के बाद अब जाकर विशेष न्यायाधीश दसवें प्रभावित क्षेत्र Chitrakut कोर्ट ने मामले में एक सौ छप्पन के तहत तत्कालीन sp अंकित मित्तल और एसटीएफ के कर्मियों सहित कुल पंद्रह लोगों के खिलाफ मुकदमा पंजीकृत करने के आदेश दिए हैं। और वहीं यूपी मेरठ शहर के चर्चित अमित आत्महत्या प्रकरण में सीसीटीवी की फुटेज स्पष्ट होने के बाद पूरी कहानी बदल गई है और अब तक जो पुलिस भी पिंकी द्वारा खुद गर्दन पर कटर मारने के दावे कर रही थी, वही अब बैकफुट पर आ गई है। और फुटेज से जो खुलासा हुआ है उसमें अमित के पिता रामकिशन बंसल का दागदार चेहरा सामने आया। बेटे की आत्महत्या के बाद रामकिशन ने बहू को पहले लात घूंसों से पीटा और फिर उसकी गर्दन पर कटर चला दिया और पिंकी तड़पती रही, लेकिन रामकिशन का कलेजा नहीं कांपा। फुटेज और एसआईटी की जांच में सच सामने आने के बाद पुलिस ने पिंकी के पिता की तहरीर पर रामकिशन के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कर ली है और लेकिन रात एक बजे तक भी उसे हिरासत में नहीं लिया गया। शास्त्री नगर में इंटीरियर डिजाइनर अमित बंसल की आत्महत्या में अहम सबूत के तौर पर सामने आए सीसीटीवी फुटेज ने दिल दहला देने वाली हकीकत बयां की है और इस फुटेज को देखकर यह स्पष्ट हो गया कि परिवार में रिश्ते सिर्फ नाम के रह गए थे। फुटेज के मुताबिक पुलिस का कहना है कि अमित के आत्महत्या करने के बाद जब पिंकी वहां पहुँची तो फंदे पर झूलता देख उसे उतारने की कोशिश की और बहुत देर तक कश्मकश के बाद भी फंदा नहीं खुला तो उसने पेपर कटर से फंदा काट दिया और अमित का बेजान शरीर नीचे गिर गया था। और पिंकी को यकीन नहीं हुआ कि अमित की मौत हो चुकी है और वो उसके शरीर को बार बार हिलाती रही, चिल्लाती चीखती रही और अमित और फिर उसे एहसास हुआ और फिर फुटेज में नज़र आ रहा है कि जब पिंकी को लग गया कि अमित जब अब जिंदा नहीं है तो उसने पहले उसी फंदे को अपने गले में डालने की कोशिश की, लेकिन वो इसमें कामयाब नहीं। इसके बाद उसने कटर से अपने हाथ की नस काट ली और अमित के साथ लिपट कर रोने लगी। और इस सारे वाक्य के दौरान अमित की मां कोने में खड़ी चुपचाप सब देखती रही और इसी दौरान आठ महीने की पोती इक्का वीरा को गोद में लेकर रामकिशन वहां पहुंच गया और उन्होंने जाते ही अमित के शव से लिपटी लहूलुहान पिंकी को बुरी तरह लात घूसों से पीटना शुरू कर दिया। इसके बाद रामकिशन ने जमीन पर पड़ा कटर उठा लिया और फुटेज में यहीं से धुंधलापन है, लेकिन मौका वारदात का सीन ये स्पष्ट कर रहा है कि रामकिशन द्वारा उठाया गया कटर फेंका नहीं गया था और पिंकी की गर्दन पर उसी से वार किए गए, क्योंकि पहली फुटेज में पिंकी ने सिर्फ अपने हाथ की नस काटी और गर्दन पर वार रामकिशन ने ही किए।